मैं किसी अनजान शहर में था। एक चरसी ने मुझसे चरस के लिए पैसे मांगे। मैंने कहा, तुझे खाना खिलाता हूँ, मगर चरस के पैसे नहीं दूँगा। वो बोला, खिलाने वाला कोई और है, तुम बस चरस के पैसे दे दो। ना चाहते हुए भी मैंने उसको चंद रुपए दे दिए। जब वो चला गया तो मैं भी उसके पीछे हो लिया कि ये किधर को जाता है और क्या करता है। करीब में एक शादी का फंक्शन था। लोग खाने के बर्तन इधर उधर लेकर जा रहे थे। ऐसे में एक शख्स से चावलों की ट्रे गिर गई। वो ट्रे उठाकर आगे बढ़ गया। वो चरसी उन्हीं चावलों के पास बैठकर खाने लग गया। उसकी मुझ पर नज़र पड़ी तो उसने मुझे देखते हुए एक जुमला कहा जो शायद मैं ज़िंदगी भर कभी भी ना भूल सकूं। उसने कहा, उसके साथ ताल्लुकात आजकल कुछ ख़राब हैं, वरना बर्तन में ही देता है और करीम इतना है कि नाराज़ भी हो तो भूखा देख नहीं सकता। मज़ीद sabaq amoz kahani के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हाफिज़।